हलो फ्रेंट स्वागत है आपका आपकी अपने चैनल हसे स्टेडी गाइड में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्क्याफोल्डिंग के बारे में इसमें आपको स्क्याफोल्डिंग के बारे में सारी डिटल्स मिलने वाली है इसमें हम जानने वाले है कि types of scaffold क्या होता है, types of claim क्या है, types of coupling क्या है, types of bracing क्या होते है, types of safety net क्या है, tax system क्या होती है, scaffolding के components क्या है, scaffold की rated capacity क्या होती है, और scaffold को हम कैसे inspect कर सकते हैं तो यह सारी जो information है आपको इस वीडियो के मात्यम से मिलने वाली है तो चलिए फिर वीडियो को start करते है तो सबसे पहले देखते हैं कि scaffolding की definitions क्या है scaffolding एक temporary structure है, जिसकी वज़े से आपको access provide किया जाता है जिसकी वज़े से आपको work platform दिया जाता है आदमी को काम करने के लिए या फिर scaffolding का जो use है, वो support के तोर पर भी किया जाता है जैसे कि material support के लिए उसका use किया जाता है, plant और equipment के लिए भी support का इस्तिमाल किया जाता है चलिए देखते हैं कि scaffolding activity के वग हमें कौन से हजार का सामना करना पड़ता है और उसमें क्या हजार होते है तो सबसे पहले है, falls from elevation, elevation से गिरने का खत्रा, struck by electrocutions थर्ड है, scaffold collapse, पुरी की पुरी scaffold जो है, वो collapse हो सकती है bad planking, यानि कि जो planks है, अगर आपने बराबर अगर नहीं रखे है, तो भी वो एक हजार है फिर है falling off material, कोई भी जो चीज है, scaffolding के उपर से नीचे गिर सकती है falling off tools, कोई भी loose material या फिर tools अगर आप यूज़ कर रहे हो, तो वो भी tools उपर से नीचे गिरने का खत्रा है loose soil, अगर soil loose है, उसके उपर अगर आप scaffold बना रहे हो, तब भी वो scaffold गिरने का खत्रा है excavation near the scaffold, यानि कि जहां पर भी scaffold खड़ी की गई है, उसके नजदिक अगर मानलो कोई excavations होता है, तब उस excavation से वो scaffold गिरने का खत्रा है यानि कि excavation near the scaffold ये एक हजाड है incompetence scaffold यानि कि जो scaffold नहीं है, जिसको उस काम के बारे में जानकारी नहीं है, उसके अलावा अगर मानलो दूसरा कोई persons scaffolding का काम करता है, जिसके पास उसकी competency नहीं है, वो भी एक खत्रा है यानि कि incompetent scaffolder, तो चलिए देखते हैं कि scaffolding के वरक कौन सी precautions लेने की आपको ज़रुरत है तो सबसे पहले देखते हैं कि protections from false, यानि कि गिरने से बचने के लिए आपको क्या करना है तो गिरने से बचने के लिए आपको सबसे पहले guardrail लगानी है तो guardrail में क्या क्या आता है, तो two boards आते है, midrail आते है, toprail आते है इस प्रकार आपको guardrail करना है, ताकि कोई भी persons को उपर से नीचे गिरने से आप बचा सको और second आता है personal fall arrest system, उसमें आता है anchorage यानि कि आप जहाँ पर काम कर रहे हो, उसका anchoring point सही होना चाहिए जो भी आप जहाँ पर भी scaffolding का काम कर रहे हो, उसके लिए proper lifeline होनी चाहिए ताकि आप अपना full body harness उसमें hang कर सको अब देखते हैं कि scaffolding system में कौन से tag का इस्तमाल होता है, और हर tag का क्या meaning है तो scaffolding activity work, total तीन tag का इस्तमाल होता है एक है green, दूसरा है yellow और तीसरा है red scaffold safe है और वो काम करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं दूसरा है yellow, yellow tag का meaning यह होता है कि उस scaffold में कुछ modification करना है और उस yellow tag में केवल scaffolder persons ही काम कर सकते हैं जो competent persons है और third one है red tag, red tag यानि कि कोई भी scaffold erection करने से पहले हमें red tag put up करना पड़ता है ताके जो भी authorized person से competent person से जो भी scaffolder है वही उसके उपर काम कर सके जब तक scaffold complete नहीं हो जाती उसके अलावा दूसरा कोई भी persons उस scaffold के उपर काम नहीं कर सकता तो सबसे पहले जानते हैं scaffolding components के बारे में तो scaffolding के components में आते हैं soul plate हो, base plate हो, standards हो, lasers हो, kicker lick हो, transomes हो, bracing हो, pipe हो, clamp हो, two board हो, scaffolding plank हो, top rail हो, mid rail हो, self closing drop bar हो, false upright हो, ladder हो इसके अलावा scaffolding के साथ में status of tag आता है, pulley आता है, rope आता है, lifting bag आती है, और variegation tape आता है तो इस प्रकार ये जो है, ये scaffolding के components है चलिए अब जानते हैं scaffolding components के uses के बारे में तो सबसे पहले जानते हैं soul plate के बारे में नीचे में रखे जाते हैं, इसके रखने का ये मतलब होता है, कि जो load है, उस wide surface area के उपर जो है, वो spread हो सके और वो तब, जब scaffold को soft ground के उपर irrig किया जाता है, तब, soul plate का जो size है, वो आता है, 300 mm बाद 300 mm बाद 6 mm इस soul plate को हर एक जो base plate है, उसके नीचे में रखा जाता है, जहांपर foundation जो surface है, वो soil का हो, या फिर soft ground का हो अगर concrete roof की thickness, अगर 75 mm से अगर कम है, तो वहाँ पर भी soul plate का इस्तमाल किया जाता है चलिए अब जानते हैं base plate के बार में, तो base plate का भी जो इस्तमाल है, वो load को distribute करने के लिए किया जाता है जैसा कि आप image में देख सकते हो, कि यहाँ पर small square metal plates है, जिसमें standard को rest किया जाता है और वो इसलिए किया जाता है, ताकि वो जो standard है, वो ground की उपर sink ना हो, वहाँ पर उसको prevent किया जाए base plate का जो size है वो आता है, 150 mm by 150 mm by 6 mm base plate को हर एक standard के नीचे में place किया जाता है, except mobile scaffold क्योंकि mobile scaffold में जो है, वो wheel होते है इसलिए चलिए अब जानते है, adjustable base jack के बारे में, तो adjustable जो base jack है, ये base plate की तरह ही होता है लेकिन यहाँ पर jack लगने के कारण जिसको हम adjust कर सकते है, इसलिए इसको adjustable base jack कहा जाता है इसकी maximum load bearing capacity होती है 30 kN, और इसकी जितनी height होती है, उसका 2 third ही हम इसको lift कर सकते है यानि कि इसके jack को, इसकी जो height है, उसके 2 third तक ही हम इसको lift कर सकते है फिर उसके बाद है kicker lift, तो kicker lift यानि कि first जो runner होता है, और first जो transform होता है उसको ground surface से 150 mm above को install किया जाता है, उसे kicker lift कहा जाता है, जैसा कि आप image में देख सकते हो और kicker lift को दूसरा नाम भी है, वो है base lift, फिर उसके बाद है वो है tubes, तो tubes यानि कि scaffolding pipe तो scaffolding pipe का जो outer diameter होता है, वो होता है 48.3 mm और हरे tubes या फिस scaffolding pipe को इस्तमाल करने से पहले हमें उसको properly check करना है फिर उसके बाद है standard, इसे pose भी कहा जाता है, इसे vertical भी कहा जाता है तो standard जो है, वो हमेशा perpendicular होना चाहिए, और इसको हमें spirit level से check करना होता है scaffolding का पूरा जो weight है, वो standard के उपर होता है, और दो standard के बीच, maximum जो space है, वो होनी चाहिए 2 meter फिर उसके बाद है lasers, जिसे हम runner भी कहते है, तो laser को हमेशा 180 degree में जो है, हमें लगाना है और इसे हम horizontal brace भी कहते है, laser और transom को standard के inside में हमें fix करना चाहिए standard और laser को joint करने के लिए, हमेशा fix clamp का use करना है फिर उसके बाद है कि same bay में laser के जो दो joints है, वो साथ में नहीं आना चाहिए और laser के दो joints को joint करने के लिए, हमेशा box clamp का इस्तमाल करना है अगर हमारे पास box clamp नहीं है, तो उसके अलावा हम sleeve coupler का भी इस्तमाल कर सकते है लेकिन ये optional तोर पर होता है फिर उसके बाद है कि दो laser के बीच का जो vertical distance है, वो 1.8 meter से जादा नहीं होना चाहिए फिर उसके बाद है कि first laser जो होता है, उसे kicker lip कहा जाता है जिसकी high ground level से 150 mm होती है फिर उसके बाद है कि जो standard है, उससे कम से कम जो overhang pipe होता है यानि कि जो extended pipe होता है, जिसे हम overhang pipe भी कहते है तो वो minimum 50 mm होना चाहिए और वो maximum 150 mm तक होना चाहिए फिर उसके बाद है transum transum को हम bearer भी कहते है तो transum को हमेशा standard के inside में हमें place करना है और laser के उपर हमें place करना होता है transum को जब भी हम standard के साथ लगाते है तो वहाँ पर हमें fix clamp का इस्तमाल करना होता है लेकिन transum को जब हम laser के साथ लगाते है तो वहाँ पर हम swivel clamp का इस्तमाल कर सकते है transum pipe जो है जो भी platform है उसके नीचे में हर एक 1.5 मीटर पर हमें लगाना होता है यानि कि दो transum pipe के बीच में जो distance होता है वह maximum 1.5 मीटर का होना चाहिए फिर उसके बाद है कि laser से जो transum pipe बाहर निकलता है यानि कि जिसे हम overhang pipe कहते है तो वह minimum 50 mm होना चाहिए और maximum 150 mm होना चाहिए फिर उसके बाद है कि transum के उपर जब आप plank डालते हो as a working platform के लिए तो उस transum की जो load capacity है यानि कि जो working platform है उसका weight जो है वो उसने bear करना चाहिए फिर उसके बाद है bracing तो bracing जो है ये एक diagonally tubes होता है जो scaffolding structure को strong और stable बनाता है bracing में longitudinal भी bracing आते है और जिग-जाग bracing भी आते है जैसा कि आप image में देख सकते हो कि यहां बर longitudinal जो bracing है वो लगाया हुआ है और जिग-जाग जो bracing होता है वो जिग-जाग way में scaffolding को support देता है इसलिए उसको जिग-जाग bracing कहा जाता है फिर उसके बाद है scaffolding coupler या फिर scaffolding clamp तो इसका जो इस्तमाल है वो दो scaffolding के tubes को एक साथ में join करने के लिए किया जाता है उसकी load capacity होती है और B class की load capacity होती है वो है 910 kg और इसको जो है 90 degree में दो pipe को join करने के लिए इस्तमाल किया जाता है फिर उसके बाद है swivel coupler जिसे चालू clam भी कहते है तो इसकी भी load capacity है ये class के उपर depend होती है तो A class का जो swivel coupler है उसकी load capacity होती है 610 kg और B class का जो swivel coupler है उसकी load capacity होती है 910 kg और इसका जो इस्तमाल है वो किसी भी degree में हम दो pipe को join करने के लिए कर सकते है फिर उसके बाद है sleeve coupler जिसे box clam भी कहा जाता है इसकी जो load capacity होती है वो होती है 550 kg जैसा कि आप image में देख सकते हो कि दो pipe को join करने के लिए यहाँ पर sleeve coupler यानि की box clam का इस्तमाल किया गया है फिर उसके बाद है ladder clamp तो इसकी जो load capacity होती है वो होती है 550 kg जैसा कि आप image में देख सकते हो यह ladder clamp की image है तो ladder clamp का जो इस्तमाल है वो ladder को stable करने के लिए किया जाता है फिर उसके बाद है plank coupler जिसे हम जाली clamp भी कहते है तो इसकी जो load capacity होती है वो होती है 565 kg और इस जाली clamp का जो इस्तमाल है वो जाली को यानि की saltstak करने के लिए किया जाता है फिर उसके बाद है putlock coupler तो इसकी जो load capacity होती है वो होती है 63 kg तो आप image में देख सकते हो कि put lock का दो pipe को join करने के लिए इस्तमाल किया गया है फिर उसके बाद है beam clam तो beam clam की load capacity होती है 3000 kg in pairs यानि कि pairs में इसकी load capacity होती है तो यह अलग-अलग size में आता है जैसे कि 50 mm, 75 mm, 100 mm और beam clam का जो इस्तमाल है वो beam में अगर हमें कोई support अगर लगाना है तो इस beam clam की मदद से हम वर लगा सकते है फिर उसके बाद है ladder ladder जो है यह एक piece of equipment है जिसका इस्तमाल नीचे से उपर और उपर से नीचे आने के लिए किया जाता है ladder का इस्तमाल अगर working platform में किया जाता है तो उस working platform के उपर में ladder जो है वो projected होनी चाहिए कम से कम 3 runs यानि कि at least 1.05 मेटर अबाव होनी चाहिए फिर उसके बाद है scaffold plank तो scaffold जो plank है उसमें कोई भी defect नहीं होना चाहिए या फिर उसके उपर कोई भी corrosion नहीं होना चाहिए इसका size आता है 200 mm by 200 AC mm by 38 mm scaffolding जो plank है वो 3 thickness में आता है सबसे पहला है 38 mm, दूसरा है 50 mm और तीसरा है 63 mm ट्रांजोम से इस scaffolding plank का minimum ओर हैं होना चाहिए 50 mm और maximum ओर हैं होना चाहिए 150 mm लेकिन अगर यहां पर scaffolding plank की अगर thickness अलग-अलग है तो यह rate भी बढ़ सकता है जैसे कि अगर scaffolding plank की अगर thickness 38 mm है तो वो हो जाएगा 152 mm अगर उसकी thickness 50 mm है तो वो हो जाएगा 200 mm और अगर उसकी thickness 63 mm है तो वो हो जाएगा 250 mm Transom pipe जो है वो हमेशा जो working platform है उसके नीचे में हमें 1.5 मिटर के distance पर ही लगाना है ताके scaffolding plan को हम जादा से जादा वहाँ पर support दे सके scaffolding plan जो है वो metal में भी आती है और wood में भी आती है फिर उसके बाद है platform तो platform जो है वो three types में आता है तो सबसे पहला है service platform वो हो सकता है या फिर access के लिए दिया गया वो access platform हो या फिर काम करने के लिए वो working platform हो फिर उसके बाद है top rail, mid rail और toe board तो टॉप rail जो है उसकी height हमेशा 950 mm से लेकर 1200 mm तक होनी चाहिए इसको हम बोल सकते है कि 1050 mm पर हमें top rail की जो height है वो maintain करनी होती है फिर उसके बाद है mid rail तो mid rail की जो height है वो हमें 400 mm से लेकर 600 mm तक रखनी होती है तो इससे हम बोल सकते है कि 525 mm पर हमें mid rail की height जो है वो maintain करनी होती है फिर उसके बाद है टोबोड तो टोबोड की जो हाइड है वो 150 mm हमें maintain करनी होती है और वो हमें इसलिए करनी होती है ताके कोई भी platform के उपर जो भी loose material है उसको हम prevent कर सके उसको हम नीचे ना गिरने दे फिर उसके बाद है false upright जैसा कि आप image में देख सकते हो तो ये एक vertical pipe होता है जो laser के साथ में, middle के साथ में और top rate के साथ में इसको fitted किया जाता है false upright की minimum length जो है वो होनी चाहिए 1,5 meter फिर उसके बाद है drop bar जैसा कि आप image में देख सकते हो तो drop bar जो है वो एक gate की तरह काम करता है drop bar जो है वो false upright में civil clamp के जरिये जो है वो fit किया जाता है और यहाँ पर gate का जो size है वो होना चाहिए 1,000 mm by 600 mm फिर उसके बाद है rope तो polypropylene जो rope है उसका हम इस्तमाल material को up करने के लिए और down करने के लिए करते है यह जो polypropylene rope है इसका जो diameter है वो हम lifting purpose के लिए इस्तमाल करते है वो है 18 mm से लेकर 20 mm इसका जो tail rope है वो long होना चाहिए 4.2 meter तक और किसी भी rope को इस्तमाल करने से पहले आपको उसको properly check करना है कि उसकी condition सही है तभी उसको आपको इस्तमाल में लाना है फिर उसके बाद है pulley जिसे हम gin will भी कहते है इसका जो इस्तमाल है वो material को move करने के लिए किया जाता है यानि कि ground level से top level तक और top level से ground level तक material को move करने के लिए इस pulley का हम इस्तमाल करते है इस pulley का safe working load जो है वो होता है 250 kg लेकिन maximum हम lifting के लिए अलाव करते है वो होता है 25 kg इस pulley को दो पार्ट में divide किया गया है पहला है ring type pulley और दूसरा है hook type pulley जैसा कि आप image में देख सकते हो फिर उसके बाद है lifting bag जैसा कि आप image में देख सकते हो इस lifting bag का जो इस्तमाल है वो clamp हो या फिर material को नीचे से उपर या फिर उपर से नीचे लाने के लिए इस्तमाल किया जाता है यानि कि clamp हो या फिर material को lift करने के लिए इसका हम इस्तमाल करते है इसकी जो lifting capacity होती है वो होती है 25 kg और कोई भी lifting bag का जब आप इस्तमाल करते हो तो सबसे पहले हमें उसको properly चेक करना है कि कही उसमें कोई damage तो नहीं है और अगर उसकी condition सही है तब ही हमें उसको इस्तमाल करना है और फिर उसके बाद है variegation tape तो variegation tape का जो इस्तमाल है वो public को danger zone से alert करने के लिए किया जाता है Types of scaffolding तो उसमें सबसे पहले हम देखने वाले है कि independent scaffolding क्या होती है फिर उसके बाद हम जानेंगे कि bird case scaffolding क्या होती है फिर उसके बाद हम जानने वाले है कि canty lever scaffolding क्या होती है फिर उसके बाद हम जानेंगे कि patented scaffolding क्या होती है और फिर उसके बाद हम देखने वाले है कि trastal scaffolding क्या होती है यानि कि हम यहाँ पर total seven types of scaffolding के बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए जानते हैं और समझते हैं कि यह जो total seven types of scaffolding है और उसका इस्तमाल कहाँ पर किया जाता है तो सबसे पहला है independent scaffold तो independent scaffold को हम कैसे पैचानेंगे तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि जब भी कोई scaffold हो जिसमें दो standard खाली लगे है तो दो vertical जो standards है उसको support के लिए दो additional standards लगे हुए है आगे में यानि कि खाली इसमें दो standard रहेंगे और उसी दो standard को आप आगे बढ़ा सकते हो उसके आगे में आप और दो vertical standard लगा कर ऐसे उसकी length बढ़ा सकते हो लेकिन उस दो vertical standard के अलावा और तीसरा या फिर चवथा जो है वो standard आप जो है वो नहीं लगा सकते यानि कि आपको यह ध्यान में रखना है कि जो किसी भी scaffold में दो vertical standard है और उस दो vertical standard के बदोलत जो है पूरी scaffold जो है वो independent है जो आगे में extend हो रही है तो उसे independent scaffold कहते है जैसे कि आप इस image में देख सकते हो कि यहाँ पर दो vertical standard है और उसी दो vertical standard को आगे में extend किया गया है तो इस type की scaffold को independent scaffold कहते है example के तोर पर देखिए जब भी आप किसी building construction में काम करते हो तो उस building के surrounding में जब भी कोई painting का काम हो या फिर missionary का काम हो तो उस building के surrounding में दो vertical के सहारे उस पूरी scaffold को connect किया जाता है तो उस scaffold को independent scaffold कहते है चलिए अब जानते है कि birds के scaffold क्या होता है और उसको हम कैसे पैचानेंगे तो birds के scaffold में क्या होता है कि दो standard के अलावा और उसमें additional standard होते है तो उसको birds के scaffold कहते है जैसे कि इसके पहले हमने देखा था independent scaffold में दो vertical standard होते है और उसी को आगे में extend किया जाता है लेकिन birds के scaffold में क्या होता है कि 2 standard के अलावा और additional उसमें standard होते है वो भले ही 3 हो, 4 हो, 5 हो, वो कितने भी हो लेकिन 2 से ज्यादा उसमें standard होते है तो उसको birds के scaffold कहता है इस image में आप देख सकते हो कि यहाँ पर 2 से ज्यादा additional जो है वो standard है यानि कि additional balance यहाँ पर connect किये गए है तो बस आपको यहाँ पर यह समझना है कि जिस scaffold में 2 standards के अलावा और additional standards होते है वो भले ही 3 हो, 4 हो, 5 हो और उसके जरिये जो भी scaffold form होती है उसे birds के scaffold कहते है चली अब जानते हैं हमारे next type of scaffolding के बारे में जिसका नाम है cantilever scaffold आपके सामने में यह जो image है यहाँ पर यह जो scaffold already जो बनाई गई है और इसके अलावा अगर हमें additional scaffold चाहिए तो हम क्या करेंगे कि यह जो scaffold है इसका support लेकर हम additional scaffold बनाएंगे जो हम नई जो scaffold बनाएंगे उसका जो support है वो हम ground level से न लेके जो हमारी पहले से जो scaffolding है उसके साथ हम उसको connect करके उसके साथ जो हम support लेंगे उसको cantilever scaffold कहते हैं आप image में देख सकते हो कि यहाँ पर यह जो additional platform जो यहाँ पर extend किया गया है उसका जो support है वो ground level से न होके पहले जो already scaffolding थी उसके साथ में इसका support दिया हुआ है तो इस type के scaffold को cantilever scaffold कहते है आप construction line में जब भी जाते हो तो आपको ज़्यादा तर ऐसे जो cantilever scaffold है वो देखाई देते हैं तो बस simply आपको यह देखना है कि जो भी scaffold है उस scaffold में additionally अगर कोई working platform अगर बना रहे है और उस additional working platform का जो support है वो ground level से न देकर उसी scaffold के साथ में उसका support जो है वो दे रहे है तो उस type के scaffold को cantilever scaffold कहते है चली अब जानते हैं हमारे next type of scaffolding के बारे में जिसका नाम है hanging scaffold जिसको suspended scaffold भी कहते है hanging scaffold यानि की लटका हुआ scaffold यानि की suspended scaffold जिसको नीचे से कोई भी support नहीं है उसका जो total support है वो direct उपर से है example के तोर पर आपके सामने में ये जो image दिखाई दे रही है इसमें जो scaffold बनी हुई है वो नीचे से न बनकर उपर से बनके आई है यानि की उपर वाला जो support है वहां से ये जो scaffold है वो बनके नीचे आई है और ये जो scaffold है ये आप देख सकते हो कि ये hanging है यानि की ये suspended है तो इस प्रकार की जो scaffold होती है उसको उपर से बना कर नीचे आते हैं और worker भी यहाँ पर जब भी उस scaffold को बनाते है तो उस बनाते बग व और एक example है suspended scaffolding का आपके सामने में ये जो image दिखाई दे रही है इसमें एक जुला है और ये जो जुला है यानि की ये एक suspended platform है जिसके उपर आदमी खड़ा होकर काम कर सकता है तो ये जो suspended platform है इसका इस्तमाल ज्यादा तर sheet लगाने के लिए या फिर painting करने के लिए इस्तमाल किया जाता है तो ये जो suspended platform है यानि की जुला है इसका जो support है वो नीचे से कुछ भी नहीं है इसको उपर से type किया जाता है और उसको support दिया जाता है ताकि ये जो suspended platform है यानि की जुला है वो नीचे ना गिर सके तो इस type के scaffold को suspended scaffold कहते है फिर उसके बाद का हमारा scaffolding है वो है mobile मोबाइल टावर स्क्याफोल्ड जो है वो एक जगा से दुसरी जगा मूग करने के लिए बना जाता है जिसका इस्तमाद ज्यादा तर लोवर हाइट में यानि की 3 मिटर की हाइट हो 4 मिटर की हाइट हो 5 मिटर या 6 मिटर तो इतने हाइट पर अगर आपको कोई भी शिप्ट कर सकते हो क्योंकि इस मूबाइल टावर स्क्याफोल्ड में नीचे में वील लगाया जाते है और उस वील के जर्ये आप इजिली उस मूबाइल टावर को एक जगा से दूसरी जगा शिप्ट कर सकते हो और अपना काम जो है वो जल्दी से कर सकते हो फिर उसके पार्केड में भी आपको easily available मिल जाती है इस type के scaffolding में brackets होते हैं और उस brackets के ऊपर आप working platform जो है वो easily form कर सकते हो और ये जो working platform होता है वो adjustable होता है यानि कि आप easily जिस required level पर आपको काम करना है वहाँ पर उसको adjust कर सकते हो फिर उसके बाद का जो type of scaffolding है वो है trastal scaffolding तो इस type की जो भी scaffolding होती है उस scaffolding का जो working platform है उसको support दिया हुआ रहता है tripod से या फिर ladder से और वो जो tripod या फिर ladder हो वो movable होती है तो इस type के scaffolding के उपर ज्यादा तर जो काम है वो room के अंदर किया जाता है जैसे कि कोई paintings हो या फिर repairs हो इस type के जो भी छोटे मोटे काम होते है वो इस scaffolding के जरीए किये जाते है कपलिंग होता क्या है scaffolding में सबसे important equipment जो है वो कपलिंग होता है कपलिंग का जो इस्तमाल है वो एक pipe से दूसरे pipe को connect करने के लिए या फिर structure को connect करने के लिए किया जाता है चलिए अब जानते हैं कि types of coupling यानि कि clams कितने होते हैं तो सबसे पहला है single coupler यानि कि put lock coupler फिर उसके बाद है plank coupler जिसे जाली clam भी कहा जाता है और साथी साथ उसको BRC भी कहा जाता है BRC यानि कि board retention coupler फिर उसके बाद है double coupler जिसे right angle coupler भी कहा जाता है यानि कि जिसे fix clam भी कहते हैं फिर उसके बाद है swivel coupler यानि कि जिसे चालू clam भी कहते हैं फिर उसके बाद है grader coupler जिसे beam clam भी कहा जाता है फिर उसके बाद है ladder coupler फिर उसके बाद हम देखने वाले है sleeve coupler जिसे हम box clam भी कहते है और फिर उसके बाद आता है joint pin यहाँ पर हम total 8 types of coupling के बारे में जानेंगी यानि कि clams के total 8 types के बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले है तो सबसे पहला है single coupler यानि कि put lock coupler तो put lock coupler का जो इस्तमाल है वो transome और toe board को connect करने के लिए किया जाता है जैसा कि आप image में देख सकते हो फिर उसके बाद है plank coupler जिसे जाली clamp भी कहा जाता है और साथी साथ उसको BRC भी कहा जाता है BRC यानि कि board retention coupler इस BRC का जो इस्तमाल है यानि कि ये जो जाली clamp है इसका जो इस्तमाल है वो एक plank को दुसरे plank के साथ में stability मिलनी चाहिए इसके लिए इसका इस्तमाल किया जाता है इस clamp की safe working load capacity होती है 565 kg फिर उसके बाद है double coupler जिसे right angle coupler भी कहा जाता है इसका जो इस्तमाल है वो laser यानि कि जो runner है उसको standard के साथ connect करने के लिए किया जाता है इसकी maximum जो standard load capacity होती है वो होती है 610 kg फिर उसके बाद है swivel clamp यानि कि चालू clamp इसका जो इस्तमाल है वो bracing और out trigger को connect करने के लिए किया जाता है चालू clamp में क्या होता है कि ये दोनों side से जो है वो rotate होता है यानि कि वो दोनों side से जो है वो घूम सकता है इसलिए इसको चालू clamp कहता है इसकी safe working load capacity होती है 610 kg यानि कि right angle जो clamp है और swivel जो clamp है इन दोनों की safe working load capacity जो है वो 610 kg है फिर उसके बाद है grader coupler जिसे beam clamp भी कहा जाता है इसका जो इस्तमाल है वो beam के साथ ट्यूब को connect करने के लिए किया जाता है और ये clamp इतना मजबूत होता है कि इसकी safe working load capacity जो होती है वो होती है 3000 kg आपको एक बाद यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि beam clamp जो है वो ladder को scaffolding के साथ में secure करने के लिए किया जाता है और इसकी safe working load capacity जो है वो होती है 550 kg फिर उसके बाद है sleeve coupler यानि की box clamp sleeve coupler का जो इस्तमाल है वो एक standard को दूसरे standard के साथ में वो चाहे vertical direction हो या फिर horizontal direction हो उसको connect करने के लिए किया जाता है और इसकी जो safe working load capacity होती है वो होती है 550 kg और फिर उसके बाद आता है joint pin इसका भी जो इस्तमाल है वो दो tubes को connect करने के लिए किया जाता है चली अब हम बात करते हैं कि bracing के कितने types होते हैं तो bracing के total 4 types होते हैं उसमें सबसे पहला आता है cross bracing फिर second आता है knee bracing फिर third में आता है sway bracing और fourth में आता है plain bracing तो आपको समझ में आ गया होगा कि bracing के कितने types होते हैं bracing के total 4 types होते हैं जिसमें हमने देखा cross bracing, knee bracing, sway bracing and plain bracing चली अब देखते हैं कि safety net कितने प्रकार के होती हैं तो safety net total दो प्रकार की होती है जिसमें पहली safety net man को arrest करने के लिए बनाई जाती है और दूसरी जो safety net है वो material को arrest करने के लिए बनाई जाती है तो सबसे पहले जानते है कि man के लिए जो safety net provide की जाती है उसका जो hole का dia होता है वो 100 mm होता है और उसका जो rope होता है वो 8 mm का होता है और जो material arrest करने के लिए safety net का इस्तमाल करते है उस safety net का hole का जो dia होता है वो 25 mm होता है और जो outline rope होता है वो 12 mm का होता है तो दोस्तों ये जो scaffolding rated capacity होती है ये हम OSHA standard की हिसाब से देखने वाले है OSHA 29 CFR 1926.454 के तहर जो duties होती है scaffolding की उसमें 3 duties आती है उसमें सबसे पहले आता है light duty फिर उसके बाद है medium duty और फिर उसके बाद आती है heavy duty ऐसे 3 duties में scaffolding को categorize किया गया है तो सबसे पहले आपको ये जानना जुरूरी है कि ये जो scaffolding की duties होती है इसके लिए लगने वाला जो भी scaffolding का material है वो proper होना चीए यानि कि उस material का proper जो है वो specification होना चीए उसी proper specification के जो material है उसका ही आपको इस्तमाल करना है scaffolding को बनाने के लिए अगर scaffolding का जो material है वो अगर proper नहीं रहेगा तो scaffold जो है वो failure भी हो सकती है तो इसलिए आपको जो scaffolding का जो material है उसके उपर आपको particular रहना है मतलब material का जो specification है वो इस scaffolding में बहुत ही important होता है तो अगर हम बात करेंगे tubing कबला scaffolding की तो उसमें scaffolding जो pipe है वो अगर 40 NB का है तो उसकी हिसाब से यानि की as per OSHA standard की हिसाब से इस हम duties को categorize करते हैं जो है light duty, medium duty और heavy duty और maximum length जो pipe होती है वो होती है 6 meter फिर अगर आपको अगर कम size का अगर pipe चाहिए तो उसकी लिए आपको manufacture को recommendations करना पड़ेगा उसकी हिसाब से manufacture जो है उस pipe को cut करेगा और उस cut करने का certificate जो है वो आपको ला कर देगा तो light duty में आता है कि इस scaffold की length है वो अगर 3 meter है और उसकी width 1.25 meter है और उसकी height अगर 2 meter है तो इस ratio के हिसाब से उसका light duty जो capacity हो जाता है वो होता है 25 pounds per square feet इसको अगर हम kg per meter square में convert करेंगे तो आ जाएगा 122 kg per meter square और इसको हम approximate 125 kg per meter square लेख सकते हैं फिर उसके बाद आता है medium duty इसमें जो है scaffold का pipe है उसकी जो length होती है वो होती है 2 meter उसकी जो width होती है वो होती है 1.25 meter और इसकी जो height है वो होती है 2 meter और यह जो height है यह maximum runner to runner होती है तो इसकी load capacity आती है 50 pounds per square feet तो इसको अगर हम kg per meter square में convert करेंगे तो वो हो जाएगा 244 kg per meter square और इसको हम approximate 250 kg per meter square लेख सकते हैं फिर और एक बाद आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि light duty और medium duty के लिए जो आप pipe का इस्तमाल करते हो यानि कि 40 NB यानि कि 48 mm का जो dia outer side का होता है 4 mm थिकनेस वाला जो pipe होता है लेकिन heavy duty के लिए ओशास कहता है कि वहाँ पर आपको 50 mm का जो dia वाला scaffolding pipe है उसका इस्तमाल करना है instead of 40 mm के जो dia का जो pipe है उससे फिर उसके बाद आता है heavy duty scaffold इसमें जो है scaffolding का जो pipe की जो length है वो और भी कम हो जाती है यानि कि 1.5 meter उसकी length होती है और उसकी जो width होती है वो 1.25 होती है और इसकी जो height है वो रहती है 2 meter जो maximum runner to runner होती है और इसकी जो load capacity होती है वो होती है 75 pounds per square feet इसको अगर हम kg per meter square में convert करेंगे तो वो हो जाएगा 366 kg per meter square और इसको approximate हम 375 kg per meter square लेख सकते हैं तो इस प्रकार आपको light duty, medium duty और heavy duty में कितना load capacity होना चीए per meter square पे वो पता चल गया है अब जैसे जैसे load increase हो जाता है वैसे वैसे बे की जो length है वो decrease हो जाती है यानि कि 125 kg का load अगर आपको रखना है तो उसकी लिए आपको जो बे की length है वो 3 meter रखनी पड़ती है यानि कि उसकी जो length है वो 3 meter होनी चाहिए लेकिन अगर उसका load अगर बढ़ जाता है यानि कि 250 kg अगर आपको load उसके उपर रखना होता है तो उसके लिए उसकी जो bay length है वो और कम हो जाती है यानि कि वो 2 meter length हो जाती है और फिर उसमें हमें additional support देना होता है ताकि वो जो scaffold है वो उस load को bear कर सके अब ये जो हमने light duty में उसका load capacity देखा है 125 kg पर meter square तो ये जो है ये kg पर meter square में है लेकिन हमें ये पता होना चीए कि one bay में कितना load जो है वो हम उसके उपर रख सकते हैं अब ये one bay क्या होता है कि एक pipe जो है जो horizontal है यानि कि जो आपके सामने वाला जो ऐसा pipe रहता है scaffolding का horizontal conditions में और उसके side में जो दूसरा pipe है जिसकी जो width है वो है 1.25 meter तो इसको अगर हम connect कर लेंगे तो हमें one bay मिल जाएगा तो चलिए अब calculate करते हैं कि total load एक one bay के उपर कितना आता है तो उसका जो formula है वो है length multiply by width तो यह length यहाँ पर है 3 meter multiply by width जो है वो है 1.25 meter तो इसका अगर हम calculation करेंगे तो हमें answer मिलेगा 3.75 meter square और फिर उसके बाद हमें यह जो 3.75 meter square है उसको multiply करना होगा 125 kg per meter square से तो उसका जो answer आएगा वो रहेगा 468 kg यानि कि one bay में total हम 460 kg जो है वो load रख सकते है यानि कि वो उसकी safe working load capacity उतनी हो जाती है अब हम समझने के लिए यह जो 468 kg है इसको segregate करते है यानि कि उस scaffolding platform की उपर कितने persons या फिर कितना जो tools and tackles है वो हम उस platform की उपर रख सकते हैं तो 468 kg यानि कि हम 2 persons और 250 kg का tools and tackles या फिर load रख सकते है या फिर 3 persons और 150 kg का load उसकी उपर रख सकते है या फिर 4 persons और 50 kg का load जो है वो उसकी उपर रख कर वहाँ पर काम कर सकते हैं तो यह जो calculations हमने निकाला है यह है light duty का calculations उसी की हिसाब से आप medium duty और heavy duty का भी calculation कर सकते हो तो आपको उसका 1 बे का कितना load capacity है वो पता चल जाएगा चली अब जानते है कि scaffolding का inspection किस प्रकार किया जाता है और उसमें क्या क्या points जो है वो आपको चेक करना बहुत ही जरूरी है तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि जो भी scaffold जहां पर बनाई है उसका ground level किस conditions का है वो आपको चेक करना है और ensure करना है कि उसका ground level है वो solid firm होना चाहिए और properly level conditions में होना चाहिए फिर second आपको चेक करना है उसका sole plate यानि कि inspection के दोरान आपको देखना है कि उसका sole plate क्या है sole plate का standard size आता है वो होता है 300 by 300 by 6 mm यानि कि उसका length जो है वो 300 mm का होता है width जो है वो 300 mm का होता है और height जो है वो 6 mm की होती है तो ये जो है ये sole plate का standard size होता है उस प्रकार आपको उसको check करना है फिर आपको देखना है कि उसका जो base plate है उसका आपको check करना है उसमें भी आपको ये check करना है कि वो जो base plate है वो direct जमिन पर नहीं होना चाहिए वो sole plate के उपर होना चाहिए और उस base plate का जो size है वो 150 by 150 by 6 mm का होना चाहिए यानि कि उसकी जो length है वो 150 mm होना चाहिए width जो है वो 150 होना चाहिए और उसकी जो height है वो 6 mm होना चाहिए फिर आपको चेक करना है कि उसका जो standard है वो अच्छी conditions में है के नहीं है और वो जो standards है वो level है के नहीं है वो भी आपको चेक करना है फिर आपको देखना है कि जो भी lasers वहाँ पर लगाये गया है वो properly clamp है के नहीं है वो भी आपको देखना है फिर आपको देखना है कि जो भी transoms वहाँ पर use किये गया है वो जो transoms है वो अच्छी conditions में है और वो properly जो है वो उसको tight किया गया है फिर आपको देखना है कि जो भी couplers वहाँ पर इस्तमाल किये गया है वो कही पर loose तो नहीं है वो भी आपको देखना है और ensure करना है कि वो जो सारे couplers है वो tight किये गया है फिर आपको देखना है कि जो भी planks वहाँ पर install किये गया है working platform के लिए यानि कि जिसे हम board भी कहते है तो वो अच्छी conditions में है और वो जो working platform है वो totally cover किया गया है और वो जो planks है उनके बीच में ज्यादा gap नहीं होनी चाहिए ताकि उसमें से कोई भी जो tools है वो नीचे गिरना स यानि कि 150 mm उसका height होना चाहिए फिर उसके बाद आपको देखना है कि जो भी guard rails वहाँ पर लगाए गया है जो standard उसकी height है वो maintain की गई है guard rail को top rail भी कहते है और top rail की height है वो होती है 950 mm से लेकर 1200 mm तक तो वो जो height है वो वहाँ पर maintain है कि नहीं है वो आपको check करना है फिर आपक आपको inspect करना है ladder का और आपको उसमें check करना है कि वो जो ladder है वो 75 degree में maintain किया है किया वो आपको check करना है साथ ही में आपको देखना है कि उसका जो ratio है वो 4S 2 1 है कि नहीं है फिर उसके बाद आपको ये भी ध्यान में रखना है कि ladder का जहांपर landing platform है उस से उसकी जो height है वो minimum 1 meter लेडर अब होना चीए और मिनिमम उसमें तीन रंक्स होना चीए यह कि जब भी उसका इस्तमाल आप करो तो ओपर से जब कोई भी पर्संस नीचे आया फिर नीचे से कोई भी पर्संस अगर उपर जाय है हो उज़ता स्वीलीं उस लेडर का इस्तमाल करें और बस आज के लिए इतना ही मलता है नेक्स वीडिम में एक ने टॉपिक के साथ में तब तक के लिए टेक किया बाइबाइब